हेलो एवरीवन, आज मैं आपको एक ऐसे वृक्ष के बारे में बताने जा रही हूँ जो कि तपती रेगिस्तान में भी सदैव हरा भरा रहता है और ये वृक्ष है खेजड़ी। रेगिस्तान में खास उपयोगिता वाला वृक्ष है खेजड़ी और यह वही खेजड़ी है जिसकी प्रजाति के पेड़ों को कटने से बचाने के लिए करीब 230 साल पहले राजस्थान का एक गांव था खेजड़ली गांव, उसमें दो लोगों ने अपनी जान कुर्बान कर दी थी और उन्हीं की याद में हर साल इस गांव में भादवा सुदी दसम को बलिदान दिवस के रूप में मेला लगता है, जो कि इस साल 23 फरवरी को आयोजित किया गया है। खेजड़ी के वृक्ष थार के मरुस्थल के अलावा पंजाब, हरियाणा, चंबल के बीहड़ और देश के अन्य भागों में भी पाए जाते हैं। इसकी अधिकतम ऊंचाई 8 मीटर होती है और इसे अंग्रेजी में प्रोसोपिस सिनेरेरिया कहा जाता है। यानी कि जो खेजड़ी का वृक्ष है इसका बोटेनिकल नाम प्रोसोपिस सिनेरेरिया है। यह वृक्ष जेठ के महीने में भी हरा भरा रहता है। ऐसे में गर्मी में जब रेगिस्तान में जानवरों के लिए धूप से बचने का कोई सहारा नहीं होता, तब यह पेड़ ही छाया देता है। जब खाने को कुछ नहीं होता तब यह चारा देता है। इसकी गहरी हरी पत्तियां बबूल जैसी होती हैं, जो पशुओं के लिए एक उम्दा चारा है। फलियां 15 से 20 सेंटीमीटर तक लंबी होती हैं और पकने पर हल्के भूरे रंग की हो जाती हैं और इन्हें सांगरी के नाम से जानते हैं। हरी फलियों को सुखाकर अचार और सब्जी बनाई जाती है। पंचकूट नामक राजस्थान की प्रसिद्ध सब्जी में सांगरी, कमलगट्टा, केर के फल, कुमटा के बीज और काचरी के टुकड़े मिले होते हैं। गर्मियों में जब ताज़ी सब्जियां उपलब्ध नहीं होती तब सूखी सब्जी का यह मेल भेल ही काम आता है। यहाँ यह सवाल उठना लाजमी है कि आखिर यह पेड़ राजस्थान की इतनी तपती गर्मी में भी कैसे जीवित रहता है। दरअसल इसको पनपने के लिए हर साल सिर्फ 10 से 90 सेंटीमीटर तक ही बारिश पर्याप्त होती है।
इसकी बारीक पत्तियाँ भी इसके लिए पानी बचाने का काम करती है, क्योंकि पत्ती जितनी बड़ी होती है उससे वाष्प उत्सर्जन यानी पत्ती की खपत उतनी ही ज़्यादा होती है। पत्तियों के अलावा इसकी जड़ भी मददगार होती हैं। जड़ें ज़मीन के भीतर 30 से 40 सेंटीमीटर तक चली जाती हैं और वहाँ से ज़रूरी पानी खींचती रहती है। इस पौधे की एक विशेषता यह भी है कि यह रेगिस्तान में ज़मीन के नीचे पानी होने का भी एक सूचक होता है, क्योंकि अगर यह पौधा है तो इसका मतलब है कि इसके आसपास ज़मीन के नीचे 100 से 200 फीट तक पानी मिल सकता है। इसकी जड़ों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले बैक्टीरिया और फफूंद भी पाए जाते हैं, जो इसे कम पानी में भी जिंदा रहने में सक्षम बनाते हैं। नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले बैक्टीरिया की वजह से यह अन्य फसलों के लिए भी पोषण का काम करते हैं। इसलिए रेगिस्तानी क्षेत्रों में इसे खेतों के बीच-बीच में लगाने की परंपरा है। वास्तुशास्त्र में भी खेजड़ी का पौधा शमी के नाम से जाना जाता है। वास्तु में विश्वास रखने वाले अपने घरों में शमी का पौधा जरूर लगाते हैं, जो नर्सरियों में भी मिल जाता है। वैदिक शास्त्रों में इसे सूर्य व अग्नि का प्रतीक माना गया है। वैज्ञानिक जांच में यह भी पता लगा है कि इसकी लकड़ी की कैलोरीफिक वैल्यू बहुत अधिक होती है, अर्थात इसमें अग्नि तत्व अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसलिए यज्ञों में अग्नि प्रज्वलन के लिए अरणि में शमी का इस्तेमाल किया जाता रहा है।